इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं hydrograph के बारे में। इंजीनियरिंग hydrology में काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है hydrograph. इसे हम डिटेलली हिंदी में समझेंगे। वीडियो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देख लेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। और अगर इसकी नोट्स आपको चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिल जाएगी वेबसाइट की, उससे आप नोट्स भी हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले हम इसे थियोरेटिकली समझेंगे, बाद में हम इसे प्रैक्टिकली हिंदी में समझेंगे। सबसे पहले hydrograph का डेफिनेशन होता है, a hydrograph is a graphical representation of the discharge flowing in a river at given location with specific time. और सेकंड पॉइंट की बात करें तो a hydrographic is capable of representing discharge fluctuation in a river at a given site over given time period. और नीचे थर्ड पॉइंट की बात करें तो hydrograph give us peak flow which is important for design of hydraulic structure. देखो भाई, यही थ्री पॉइंट्स को अगर हम हिंदी में एक्सप्लेन करें तो सबसे पहला पॉइंट ये कहता है कि hydrograph एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है किसका, डिस्चार्ज का और टाइम का, और इसी को कहते हैं hydrograph. सेकंड पॉइंट कहता है कि hydrograph केपेबल है डिस्चार्ज फ्लक्चुएशन के अंदर, अ, मतलब एक रिवर के अंदर जितना भी डिस्चार्ज होगा फ्लक्चुएशन, मतलब डिस्चार्ज फ्लक्चुएशन मतलब ऊपर जाएगा नीचे जाएगा जो भी पानी, वो बहुत केपेबल है hydrograph, और एक टाइम पीरियड के अंदर और डिस्चार्ज का, इसे हम hydrograph कहते हैं। और थर्ड पॉइंट कहता है कि, अ, जो ये पीक फ्लो आपको यहाँ पर शो कर रहा है, ये पीक फ्लो, ये पीक फ्लो काफ़ी इंपॉर्टेंट है हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर डिज़ाइन करने में। ये हो गया है पॉइंट्स के बेस पे। अगर हम इसे प्रैक्टिकली वे में समझेंगे तो एक भाई रिवर है, ये पूरा रिवर है समझिए, और इसका एक बेस, एक बेस फ्लो होता है, hydrograph का एक बेस फ्लो होता है, और एक पानी एक नॉर्मल वे में बहाव करते रहता है। जैसे ही पानी बढ़ेगा एक ऊपर जाएगा और पानी जैसा ही कम होगा नीचे आ जाएगा और एक बेस फ्लो में कंटिन्यू होगा। इसे हम कहते हैं hydrograph. और इसके Components होते हैं जो कि ऊपर जाने के नीचे जाने के, rising limb, falling limb, crest segment, inflection point, crest. ये जो पानी एक बेस फ्लो में बहते रहता है, जैसे ही पानी कुछ थोड़ा इंक्रीज होगा उसे हम कहते हैं राइजिंग लिम्ब, और कुछ वक्त तक जाएगा पीक फ्लो में जो कि क्रिस्ट, और नीचे आएगा और रिसेशन कर्व या फिर फॉलिंग लिम्ब भी कहते हैं। इस तरीके से hydrograph को एक्सप्लेन किया जा सकता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, काफ़ी आने वाले वीडियोस के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.